आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
है स्टूडेंट्स तो आज जो प्रॉब्लम हम यहाँ पे सॉल्व करने जा रहे हैं, उससे मुझे यहाँ पे क्या दे रखा है? मुझे जो यहाँ पे डायग्राम दे रखा है, ये ABCD एक cubical रूम का डायग्राम है, जहाँ पे जो वॉल CD है, वो एक्चुअली में एक रिफ्लेक्टिंग मिरर है मेरे पास। तो ये वॉल बेसिकली मेरे पास यहाँ पे क्या है? एक रिफ्लेक्टिंग प्लेन मिरर है। तो क्वेश्चन मेरे से यहाँ पे कह रहा है कि अगर इस रूम का ईस्ट साइड कितना है? थ्री मीटर लेंथ का है। तो हमने एक कैमरा प्लेस कर दिया है वॉल ए बी के ठीक मिड पॉइंट पे। ये मेरे पास क्या है? एक कैमरा है। तो इस कैमरे को यहाँ पे मुझे फ़ोटो चाहिए, इस कैमरे को फ़ोटो निकालनी है इस पॉइंट ए पे रखे हुए एक ऑब्जेक्ट की। तो इसका डिस्टेंस, इसकी जो फोकस की डिस्टेंस होनी चाहिए, मतलब ये कैमरा किस पॉइंट पे फोकस होना चाहिए, उस फोकल लेंथ की मुझे यहाँ पे वैल्यू निकालनी है। मतलब इसकी जो फोकसिंग डिस्टेंस होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए ताकि ये पॉइंट ए पे रखे हुए एक ऑब्जेक्ट की फोटोग्राफ निकाल सके। तो मुझे यहाँ पे फाइंड करना है। तो यहाँ पे हम क्या निकालेंगे कॉन्सेप्ट की मुझे कैमरा को जिस ऑब्जेक्ट की फ़ोटो लेनी होती है, मेरे पास अगर एक कैमरा होता है उससे मुझे किसी ऑब्जेक्ट की फ़ोटो लेनी है, तो अगर मेरे पास कैमरा यहाँ पे है, लेट से ये कैमरा है और लेट से ये पॉइंट पी पे रखा हुआ एक ऑब्जेक्ट है, तो इसकी जो फोकसिंग डिस्टेंस होनी चाहिए वो डिस्टेंस इसी के बराबर होनी चाहिए, क्योंकि अगर यहाँ से आने वाली रेज अगर कैमरे के अंदर जा रही है, ठीक है, इस ऑब्जेक्ट से आने वाली रेज इस कैमरे के अंदर जा रही है, तो बेस्ट इमेज तो मुझे तभी मिलेगी जब इसकी फोकसिंग डिस्टेंस इतनी होगी, ताकि यहाँ से आने वाली पैरेलल रेज ठीक इसके ऊपर फोकस हो सके, ठीक है। तो जो जिस ऑब्जेक्ट की मुझे फोटोग्राफ निकालनी होती है तो उस ऑब्जेक्ट और कैमरे के बीच की जो लेंथ होती है वही मेरे पास फोकसिंग लेंथ भी होनी चाहिए। यानी इस केस में मेरे पास फोकसिंग लेंथ क्या हो जाएगी, जो इस कैमरा और इस ऑब्जेक्ट के बीच की एक्चुअल लाइट की लेंथ हो जाएगी। मतलब लाइट ने जो पाथ ट्रेवल किया है उस पाथ का लेंथ, यानी कि ऑप्टिकल पाथ की लेंथ, ठीक है। तो जो उस पाथ की लेंथ होगी वही मेरे पास फोकसिंग डिस्टेंस भी होगी, जैसा कि हमने यहाँ पे देख लिया। तो मुझे अब सिर्फ ये निकालना है कि मेरे पास पॉइंट ए और कैमरे के बीच को जोड़ने वाले जो लाइट का पाथ है, मतलब जिस पाथ से लाइट ट्रेवल करेगी उस पाथ का लेंथ यहाँ पे क्या होगा। तो लाइट यहाँ से यहाँ तो आ नहीं सकती, ठीक है, क्योंकि ये वॉल के ऊपर चिपके हुए पॉइंट्स हैं। तो लाइट सिर्फ आ रही होगी मेरे पास मिरर के थ्रू, यानी इससे जो लाइट निकली, जो लाइट मेरे ऑब्जेक्ट से निकली वो पहले यहाँ पे आई होगी मिरर पे और मिरर से रिफ्लेक्ट होके इसके ऊपर गई होगी। तो यहाँ पे अगर मैं रिफ्लेक्शन के लॉज लगाऊं तो ये मेरे पास इसका और इस लाइन का, इसका जो मिड पॉइंट मेरे पास होगा वहीं पर रिफ्लेक्शन हो रहा होगा, क्योंकि I is equal to R होता है मेरे पास, angle of incidence is equal to angle of reflection होता है। तो सिमेट्री मेंटेन करने के लिए ये यहाँ पे मिड पॉइंट पे ही आएगा। तो लेट से एक रे ऑफ लाइट इससे आई, ठीक है, यहाँ पे नॉर्मल वॉर्मल सब बनाया हमने, angle of incidence, angle of reflection, reflection हमने सब बनाया और रे को वापस भेज दिया कैमरे पे, ठीक है। तो ये डिस्टेंस मेरे पास कितनी है, ये हाफ डिस्टेंस है 1.5, 1.5 का भी हाफ ये कितना है मेरे पास 0.75, ये वाली डिस्टेंस कितनी है 0.75।
तो बेसिकली मेरे पास जो लाइट ने पाथ ट्रेवल किया है मतलब जो लाइट जो पाथ ट्रेवल कर रही है, जो इस केस में डी था, वो इस केस में कितना है? अगर ये रेज की लेंथ एल है तो यहाँ पे लाइट का पाथ कितना है? ऑप्टिकल पाथ जिसको मैं कह रहा हूँ वो कितना है? टू एल ठीक है? और अगर मैं इस राइट एंगल ट्रायंगल की बात करूँ, मैं इस राइट एंगल ट्रायंगल की बात करूँ तो ये कितना है? ये है थ्री मीटर्स और ये मैंने निकाल लिया था कितना है? पॉइंट सेवन फाइव मीटर तो यहाँ से अगर मैं पाइथागोरस थ्योरम लगाता हूँ तो एल की वैल्यू कितनी आ रही है? Three square plus point seven five का स्क्वायर जो मेरे पास यहाँ पे अगर मैं इसको सॉल्व करता हूँ तो मेरे पास जो वैल्यू आ जाती है, वो आ जाती है थ्री पॉइंट ज़ीरो नाइन मीटर्स तो एल की वैल्यू आ गई three point zero nine metre तो ऑप्टिकल पाथ कितना हो जाएगा? जो मेरे पास था टू टाइम्स एल तो टू टाइम्स एल की अगर मैं यहाँ पे वैल्यू लिखूँ तो आ जाएगी मेरे पास अप्रॉक्सीमेटली six point one eight metres यानी मेरे पास कैमरा की फोकसिंग लेंथ कितनी होनी चाहिए? 6.18 मीटर अगर उसको पॉइंट ए पे रखे हुए किसी ऑब्जेक्ट की फ़ोटो खींचनी है तो। तो यहाँ पे हमारी फोकसिंग लेंथ आ गई 6.18 मीटर तो अगर मैं यहाँ पे ऑप्शंस मिलाऊँ तो यहाँ पे मेरे पास सिर्फ़ एक ही ऑप्शन मैच हो रहा है, वो है ऑप्शन नंबर फोर यानी कि ऑप्शन डी मेरे पास जो है, वो यहाँ पे मैच कर रहा है क्योंकि उसमें दे रखा है मोर देन सिक्स मीटर और ये वैल्यू कैसी है? मोर देन सिक्स मीटर तो बाकी ऑप्शन यहाँ पे सही ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे सिर्फ़ सही ऑप्शन है ऑप्शन डी यानी कि मोर देन सिक्स मीटर और एक्चुअल आंसर कितना है? Six point one eight metre तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का सही ऑप्शन मेरे पास हो जाएगा।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।